आपको पता है Kapil Mishra को बीजेपी ने बना दिया है दिल्ली का प्रदेश उपाध्यक्ष। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं सोशल मीडिया में कि भाई अब होगा दिल्ली में असली तांडव, ऐसी वैसी बातें कर रहे हैं। तो चलो आज की इस वीडियो में बात कर लेते हैं Kapil Mishra के अतीत के बारे में, इनके इतिहास के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं जब ये राजनीति में आए थे भाई आम आदमी पार्टी में। आम आदमी पार्टी में जब Kapil Mishra थे, हमारे प्यारे सीधे साधे आदमी, बिल्कुल चुपचाप रहेंगे, नॉर्मल बातें करेंगे, थोड़ा एलिगेशंस लगाएंगे दूसरी पार्टी पे, जैसा एक नॉर्मल आदमी होता है वैसा। फिर उसके बाद आता है 2017 का टाइम, जब इनके ऊपर कुछ आरोप आरोप लगे, कुछ एलिगेशंस लगे, इनको अपनी पोस्ट से हटाया गया और इन्होंने आम आदमी पार्टी छोड़ दी। उसके बाद ये बीजेपी में चले गए। बीजेपी में जाने के बाद इन्हें एक चीज़ तो पता चल गई, जैसे आपने अभी सुना होगा ना, एक आदमी ने क्या बोला था, अगर इंडिया में रहना होगा तो योगी मोदी कहना होगा। सुना ना आपने, अभी कुछ दिन पहले एक आदमी ने ऐसा बोला है। ऐसे ही जब ये बीजेपी में आए तब इन्हें पता चल गया कि भाई बीजेपी में अगर आगे बढ़ना है तो भाई कुछ ना कुछ बड़ा तो करना पड़ेगा। मतलब बड़ा करना मतलब कुछ ना कुछ आपको कुछ बड़ी बड़ी बातें करनी पड़ेंगी, कुछ हिंदू मुस्लिम कुछ ऐसा वैसा कुछ करना पड़ेगा, तभी बीजेपी में थोड़ा बहुत आप आगे जा सकते हो। और आज उन्हें उसका फल मिल गया है, प्रदेश उपाध्यक्ष बना दिए गए हैं। इन्होंने एक्चुअली अपनी जीभ लंबी कर दी थी, अपनी जीभ से लंबी लंबी बातें फेंकना, जैसे कि भाई अरे डर का माहौल है। देखो डर का माहौल तो रवीश कुमार जी के मीम के साथ सही रहता है, लेकिन असली मीम इन्होंने बना दिया कि डर का माहौल है, डर का माहौल है। लेकिन क्या करें बेचारे पिछले दो बार से इलेक्शन नहीं जीत पा रहे हैं दिल्ली में। खैर वो अलग बात है कि दिल्ली की जनता क्या सोचती है नहीं सोचती है, वो तो अगली बार ही पता चलेगा 2025 में। अब आप लोग मुझे कमेंट में बताओ कि क्या इनके उपाध्यक्ष बनने के बाद दिल्ली का इलेक्शन बीजेपी जीत जाएगी 2025 वाला विधानसभा वाला, कमेंट में लिख के बता दो।